बिहार के लिए बीजेपी का गजब का सियासी प्लान, नीतीश-लालू के साथ चिराग और मांझी भी हो जाएंगे सेट। नमस्कार, मैं संयुक्ता देशमुख और आप देख रहे हैं खबर 10tak। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने बिहार चुनाव के लिए अभी से हिंदुत्व का मजबूत मुद्दा बनाना शुरू कर दिया है। उन्होंने दुर्गा पूजा में अस्त्र-शस्त्र की पूजा को सही बताया और हिंदुओं को इनके उपयोग की सलाह दी है। माना जा रहा है भाजपा के जातिगत राजनीति के विरुद्ध हिंदुत्व को चुनावी रणनीति का हिस्सा बना रही है। बिहार के चुनावी रण में एक बार फिर बीजेपी के फायरब्रांड नेता गिरिराज सिंह हिंदुत्व का मुद्दा सेट करने को सियासी मैदान में उतर गए हैं। हालांकि चुनाव में अभी समय है, पर सियासी दस्तक अभी से धमक के साथ दल की चुनावी तैयारी में दिखने लगा है। उत्तर प्रदेश में सीएम योगी आदित्यनाथ बटोगे तो कटोगे के तर्ज पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह काटने का सामान रखने की इजाजत भर नहीं, बल्कि एक तरह से चुनावी मूड में हिंदुत्व को लाने में जुट गए हैं। हम सनातन धर्म के लोग दुर्गा पूजा में मां की पूजा अस्त्र शस्त्र के साथ करते हैं, तो इसमें कुछ गलत नहीं है। आरजेडी के तमाम नेता जब माथे पर टोकरी लेकर फुलवारी शरीफ मजार पर जा सकते हैं, तो हिंदू अस्त्र शस्त्र की पूजा कर घर में क्यों नहीं रख सकते? अगर इस्लाम में यह सही है तो हमारे देवी देवताओं के साथ में अस्त्र शस्त्र होते हैं, उनको बांटने में क्या गलत है? दुर्गा माता के साथ यदि कोई अस्त्र लेकर जा रहा है तो यह सौभाग्य की बात है। तो मैं तो कहूँगा कि हर हिंदू के घर में देवी देवताओं के शस्त्रों की पूजा होनी चाहिए और उन्हें घर में रखना चाहिए ताकि उनकी पूजा से हमारी रक्षा हो सके। बीजेपी की राजनीति में सॉफ्ट और हार्ड कोर नेताओं की अपनी अपनी भूमिका है और अपना अपना एक्सेप्टमेंट। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह भाजपा के हार्ड कोर नेता है, जिनके फायर हिंदुत्व एकता को लेकर आते रहे हैं। अब केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ऐसा कर रहे होते हैं तो उनके शब्द बदलते रहते हैं। इतिहास उठाकर देख लीजिए इनके हिंदुत्व एकता को लेकर दिए गए बयान। टोपी पहनकर लालू यादव जब फुलवारी शरीफ दरगाह पर जाते हैं तो लगता है कि तेहरान में इमाम आ गए हैं। मुस्लिमों को बंटवारे के वक्त पाकिस्तान भेज दिया जाता है तो आज गोमूत्र छिड़कना नहीं पड़ता, गंगा जल से ही काम चल जाता। देश के अंदर तुष्टिकरण के कारण जहां तहां मजार बना, ये मजार लैंड जिहाद का नया तरीका है। भारत के अंदर पाकिस्तान और बांग्लादेश बनाया जा रहा है, कोई मजार बना रहा है, कोई फिलिस्तीनी कह रहा है।
भारत में राम निवासी जुलूस नहीं निकालेंगे तो क्या पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में निकालेंगे? तीन करोड़ से तीस करोड़ मुस्लिम आबादी हो गई, तीन हजार से तीन तीन लाख मस्जिद हो गए। भारत में ताजिया पर एक पत्थर नहीं फेंका जाता, पर राम व, राम नवमी जुलूस, दुर्गा, सरस्वती और लक्ष्मी माँ के विसर्जन के समय पत्थरबाजी क्यों होती है? हनुमान जयंती, रामनवमी, दुर्गा पूजा, काली पूजा, सरस्वती पूजा जैसे त्योहारों पर रोड बदल दिए जाते हैं, रूट डिवाइड कर दिए जाते हैं, डीजे नहीं बजने दिया जाता है, क्योंकि दरअसल बिहार की राजनीति में जातीय जकड़न के तत्व मौजूद हैं। जाति के नाम से पार्टियों की पहचान होती है। मसलन राजद के एम वाई, जेडीयू का लवकुश, रामोला का कुशवाहा, पासवान का लोजपा, मल्लाह का वीआईपी आदि आदि। ऐसे में प्रदेश भाजपा हिंदुत्व के सहारे बिहार विधानसभा चुनाव 2025 की वैतरणी के पार करने की रणनीति पर काम करना शुरू कर दी है और इसलिए भाजपा के पास हिंदुत्व की धार बहाने के लिए गिरिराज सिंह के बेहतर कोई चेहरा नहीं है। राम मंदिर निर्माण के जरिए भाजपा के पक्ष में माहौल बनाने वाली प्रदेश भाजपा की नजर अब मां सीता की जन्मभूमि से हिंदुत्व की बयार बहाने के लिए है और इस राह पर चलकर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने हुंकार कर ये संकेत भी दे डाला। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिए, हमारे चैनल खबर 10tak को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है। नमस्कार।